सर्दी में हर किसी को बहुत नींद आती है। सुबह जागने का मन ही नहीं करता, लेकिन काम धंधे की वजह से लोगों को बिस्तर से उठना पड़ता है। वैसे बहुत से लोग आलसी भी होते हैं, जो सर्दियों में ही नहीं बल्कि गर्मियों में भी बिस्तर से उठना पसंद नहीं करते और घंटों तक सोते रहते हैं। आज हम आपको एक ऐसे गांव के बारे में बताने जा रहे हैं जहां लोग 8-10 घंटे या एक दो दिन नहीं बल्कि कई महीनों तक सोते रहते हैं। यही नहीं, इस गांव में लोग चलते फिरते ही सड़क पर सो जाते हैं और फिर महीनों तक नहीं जागते। दरअसल kazakhstan में एक ऐसा गांव है जहां के लोग चलते हुए सड़क पर ही सो जाते हैं। इस गांव का नाम कलाची है। कलाची गांव में लोग बहुत ज्यादा सोते हैं। दरअसल इस गांव के लोग सोने की रहस्यमयी बीमारी से ग्रस्त हैं। ये लोग एक बार सोने के बाद महीनों तक नहीं जागते। कई दिनों तक सोने का पहला मामला साल 2010 में देखने को मिला था, जब यहाँ कुछ बच्चे अचानक से स्कूल में गिर गए थे और वहीं सोने लगे थे। फिर इस गांव में एक के बाद एक कर लोग इस अद्भुत बीमारी के शिकार होने लगे। वहीं वैज्ञानिकों ने इस बात का पता लगाने की कोशिश की तो उन्हें भी इस रहस्यमय बीमारी का पता नहीं चला। हालांकि अभी भी तमाम वैज्ञानिक और डॉक्टर्स इस रहस्यमय बीमारी के बारे में पता लगाने की कोशिश कर रहे हैं। वो भी इस बात से हैरान है कि यहाँ के लोग आखिर इतने दिनों तक कैसे सोते रहते हैं। इसलिए इस गांव को अब स्लीप होलो नाम से जाना जाता है।